ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। रुख करेंगे खबरों का। धर्मनगरी कुरुक्षेत्र के ब्रह्म सरोवर तट पर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का विधिवत आगाज किया गया। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत करने पहुंचे। तस्वीरें उस दौरान की। उनके साथ शिक्षा मंत्री कंवर कंवरपाल गुर्जर, आरएसएस के वरिष्ठ प्रचारक इंद्रेश कुमार, खेल राज्य मंत्री संदीप सिंह, सांसद नायब सैनी और विधायक सुभाष सुधा भी पहुंचे। वहीं राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय के आध्यात्मिक गुरु रामानुज जीयर स्वामी और गीता मनीषी स्वामी ज्ञानानंद सभी सम्मानित लोगों ने ब्रह्म सरोवर में पूजा अर्चना की। का विधिवत आगाज हुआ, तस्वीरें आप देख रहे हैं। आपको बता दें कि यहां पर राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय मुख्य अतिथि के तौर पर शिरकत करने पहुंचे। वहीं उनके साथ शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुज्जर, आरएसएस के वरिष्ठ प्रचारक इंद्रेश कुमार, खेल राज्य मंत्री संदीप सिंह, सांसद नायब सैनी, विधायक सुभाष सुधा भी पहुंचे। और ये तस्वीर आप देख रहे हैं जहां पर धर्मनगरी कुरुक्षेत्र के ब्रह्म सरोवर तट पर अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का विधिवत आगाज हुआ। वहीं झज्जर में जेजेपी के कार्यकर्ता रैली निकाल रहे हैं, जिसमें बड़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ता मौजूद रहे। आपको बता दें कि युवा कुरुक्षेत्र के शाहबाद हल्का विधायक रामकरण काला और जिला अध्यक्ष डॉक्टर जसविंदर खैरा के नेतृत्व में इस रैली को रवाना किया गया। वहीं जेजेपी नेताओं ने दावा किया है कि दुष्यंत चौटाला और अजय चौटाला को सुनने के लिए जनसैलाब उमड़ेगा। तो झज्जर में जेजेपी के कार्यकर्ता रैली निकाल रहे हैं, जिसमें बड़ी संख्या में पार्टी कार्यकर्ता मौजूद रहे। आपको बता दें कि युवा कुरुक्षेत्र के शाहबाद हल्का विधायक रामकरण काला और जिला अध्यक्ष डॉक्टर जसविंदर खेरा के नेतृत्व में इस रैली को रवाना किया गया। और जेजेपी नेताओं ने दावा किया है कि दुष्यंत चौटाला और अजय चौटाला को सुनने के लिए यहां पर जन सैलाब उमड़ेगा। तो ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, बड़ी संख्या में जेजेपी के कार्यकर्ता यहां पर पहुंचे और रैली वो निकाल रहे हैं।
चलिए सीधा आपको झज्जर लिए चलते हैं, जहां पर जेजेपी अपना तीसरा स्थापना दिवस मना रही है और वहीं पार्टी के संस्थापक अजय चौटाला थोड़ी ही देर में संबोधित करेंगे। आपको बता दें कि यहां पर बड़ी संख्या में पार्टी के कार्यकर्ता मौजूद हैं, नेता मौजूद हैं। ये तस्वीरें आप देखिए, मंच पर किस तरीके से बड़ी संख्या है कार्यकर्ताओं की और नेताओं की। दुष्यंत चौटाला, अजय चौटाला और नैना चौटाला, साथ ही साथ तमाम बड़े नेता मंच पर मौजूद हैं। बड़ी संख्या में कार्यकर्ता यहां पर मौजूद। कई दिनों से इस रैली की तैयारियां की जा रही थी और कार्यकर्ताओं में भारी जोश था। आज इस दिन के लिए जेजेपी का तीसरा स्थापना दिवस।
रहे थे। जब 2016 में प्रदेश में गोलियां चल रही थी तो वो लोग कहां थे? तब इस प्रदेश के युवाओं की आवाज भाई दुष्यंत चौटाला जी बने थे। भाई दिग्विजय सिंह चौटाला जी उनका हालचाल पूछने गए थे। ये कहते हैं कि किसानों की हित की बात करते हैं। जब ट्रैक्टर पर टैक्स लगा था तो इस देश में एक ही सांसद थे दुष्यंत चौटाला, जो ट्रैक्टर लेकर चले थे।
तो वहीं स्वच्छता सर्वेक्षण में हरियाणा के अंबाला में इस बार बेहतरीन प्रदर्शन हुआ है। आपको बता दें कि यहां पर अंबाला में इस बार बेहतरीन प्रदर्शन देते हुए नब्बे रैंक हासिल किया गया है, जिसे लेकर अंबाला शहर के विधायक असीम गोयल की ओर से नगर निगम के कर्मचारियों और अधिकारियों को उनकी मेहनत के लिए सम्मानित किया गया था। अब 2022 में अंबाला को स्वच्छता सर्वेक्षण में और ज्यादा यहां पर अच्छी रैंकिंग दिलवाने के लिए अंबाला शहर के तमाम लोग और मेहनत करेंगे। अंबाला शहर के विधायक असीम गोयल ने अंबाला के पंचायत भवन में एक मीटिंग बुलाई और इस मीटिंग में नगर निगम और रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन के पदाधिकारियों को भी देखा गया। पदाधिकारी भी इस बैठक में मौजूद रहे। विधायक असीम गोयल द्वारा इस मीटिंग में अधिकारियों के साथ शहर की स्वच्छता में और सुधार लाने के लिए विस्तार से चर्चा की गई। अधिकारियों को अहम दिशा निर्देश भी इस बीच दिए गए।
के लिए बड़ा गर्व वाला साल और क्षण है ये कि हम पूरे भारतवर्ष के स्वच्छता सर्वेक्षण में पहले सौ शहरों में आए हैं और इसको और कैसे रैंकिंग को सुधारा जाए, इसके नाते आज आरडब्ल्यूएस जो हमारे अम्बाला शहर की नगर निगम के अंदर आने वाली और विभिन्न एसोसिएशंस, उन सबसे सुझाव के नाते आज एक बैठक का आयोजन किया गया था। बहुत से साथियों ने अपने बहुमूल्य सुझाव अपनी और अपने एरिया की समस्याएं भी बताई हैं। उनके निस्तारण के लिए कमिश्नर साहब ने एक कमेटी बना दी है, अधिकारियों को जो है उस ड्यूटी के ऊपर लगाया है और मुझे उम्मीद है कि लोगों के सहयोग से, समाज के सहयोग से और हमारे अधिकारियों की मेहनत से और आदरणीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी के मार्गदर्शन में हम अपनी रैंकिंग को और लगातार सुधार।
चलिए अब खबर चरखी दादरी से, जहां पर चरखी दादरी के खातीवास गांव को भारी प्रशासनिक अमले के साथ पुलिस बल ने चारों तरफ से घेरा। ग्रामीण उचित मुआवजे की मांग को लेकर चार किलोमीटर एरिया में एक सौ बावन डी कॉरिडोर के निर्माण का विरोध कर रहे थे। इसको लेकर प्रशासन दो तीन बार ग्रामीणों से बातचीत कर चुका है, लेकिन सहमति नहीं बन पाई है। तो गांव में भारी प्रशासनिक अमला पहुंचा और कब्जा कार्रवाई शुरू की गई। इस दौरान ग्रामीणों ने विरोध भी किया। विरोध करने वाले ग्रामीणों को पुलिस ने घेर लिया। वहीं पुलिस अधीक्षक दीपक गहलावत ने बताया कि एक सौ बावन डी कॉरिडोर के निर्माण कार्य को लेकर काफी समय से ग्रामीणों से बातचीत की गई, लेकिन सहमति नहीं बन पाई तो मजबूरन कार्रवाई करने के लिए यहां पहुंचे तो कुछ ग्रामीणों ने बदतमीजी की, जिसके बाद ग्रामीणों को राउंड अप किया गया।
ज़बरदस्ती है सब कुछ। जो भी है ना तो पैसे उठाए, सरकार ज़बरदस्ती कब्जा ले रही।
तो अचानक नहीं कहेंगे, भारत माला प्रोजेक्ट के अंतर्गत नेशनल हाईवे 152 डी जो कोटपूतली से कैथल तक जा रहा है, उसमें नब्बे परसेंट कार्य हो चुका है। दादरी जिले के अंतर्गत खातीवास गांव की ये पौने चार किलोमीटर का स्ट्रेच था जहां पे इसका कब्जा नहीं लिया था नेशनल नेशनल हाईवे ने। और इसमें मुआवजे को लेके कुछ किसानों में था कि हमें हमें मुआवजा कम मिला है, हमें ज़्यादा मिलना चाहिए। बट वो काफ़ी मीटिंग्स हुई थी, दो साल से लगातार प्रशासन उनसे मीटिंग कर रहा था, वो कन्विंस नहीं थे। बट फाइनली हमें इसका प्रोजेक्ट स्टार्ट करवाना था, तो उनसे हमने बातचीत भी करी थी, तीन चार दिन पहले भी हमने बात करी थी। तो अब भी बातचीत के दौर बंद नहीं हुए हैं, उनसे लगातार मीटिंग जारी रहेगी। आज भी वो मिल रहे हैं डीसी साहब से और कब्जा कार्रवाई करके ताकि नेशनल हाईवे अपना काम स्टार्ट करे और ये जो प्रोजेक्ट है पूरा हो।
उनसे मुलाकात हुई है, बातचीत भी हुई है और उसके माध्यम से हमने आर्बिट्रेशन कोर्ट का सहारा लेकर उसका मुआवजे को रिवाइज करने का भी प्रोविज़न है, तो उसके लिए हमने उनसे मीटिंग की है बार बार और उसको उनको रिक्वेस्ट भी की है कि वो जो है ना आर्बिट्रेशन के माध्यम से आ जाए और उस बातचीत को हम जारी रखेंगे। अगर वो आर्बिट्रेशन के माध्यम से आते हैं तो उनकी जो भी मांग होगी, जो भी उचित मुआवजा होगा।
वहीं अग्रोहा विकास ट्रस्ट के राष्ट्रीय अध्यक्ष बजरंग गर्ग ने हांसी में पत्रकार वार्ता कर सरकार पर कई सवाल उठाए। कहा कि केंद्रीय रेल मंत्री की ओर से अग्रोहा को रेलवे लाइन से जोड़ने की घोषणा की जा चुकी है और केंद्रीय वार्षिक रेल बजट में भी रेल लाइन का बजट पास हो चुका है, लेकिन बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि आज तक अग्रोहा को रेलवे लाइन से नहीं जोड़ा गया और इसको नहीं जोड़े जाने से अग्रोहा में आने जाने वाले यात्रियों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। साथ ही बजरंग गर्ग ने कहा कि अग्रोहा बस अड्डा बनकर उसका उद्घाटन तक होने के बाद भी हरियाणा परिवहन विभाग ने अग्रोहा बस अड्डा को चालू नहीं करने से अग्रोहा के साथ साथ कई गांवों में भारी रोष है। सरकार को अग्रोहा में बना हुआ बस अड्डा तुरंत प्रभाव से चालू करना चाहिए।
चलिए फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप देखते रहिए Har Khabar Haryana. नमस्कार।